Hello friends, I am Aditya welcoming you all in our online learning platform. As we all know that law के एंट्रेंस एग्जाम्स में लीगल रीजनिंग का एक इम्पॉर्टेंट सेक्शन होता है। What should be the best strategy to solve these questions, what are the points to be remembered, इन सब पॉइंट्स पर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए विदाउट एनी फर्दर डिस्कशन हम इस वीडियो की स्टार्ट करते हैं। What are the golden rules, पहले हम गोल्डन रूल्स को जान लेते हैं कि आखिर वो कौन से रूल्स हैं जिनको हम फॉलो करते हुए इन क्वेश्चंस को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट अप्रोच कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते बट एट्टी टू नाइन्टी परसेंट करेक्ट हम सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला रूल क्या है। Assume the given principle to be accurate and conclusive. जो भी प्रिंसिपल्स गिवन रहेंगे, दिए हुए हैं, उनको हम बिल्कुल करेक्ट मानेंगे और कुछ भी लेफ्ट या राइट हम नहीं सोचेंगे। वहाँ पे जो भी गिवन प्रिंसिपल्स रहेंगे और फैक्ट्स रहेंगे उन्हीं के बेसिस पे हमें अपने कंक्लूजन तक पहुँचना होगा। हमारा सेकंड पॉइंट है take the given facts as complete, do not assume anything else. वही बात जो मैंने आपको बताई कि जो फैक्ट्स आपको दिए रहेंगे उन्हीं को आप हंड्रेड परसेंट करेक्ट मानेंगे और कुछ भी अपनी तरफ से उसमें ऐड नहीं करेंगे। ये दो पॉइंट्स आप बिल्कुल दिमाग में बैठाए रहेंगे और ये पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए अब हम आगे देखते हैं कि इन क्वेश्चंस को पूछने का लॉ के इंस्टीट्यूशंस का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, आपसे क्यों ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये होती है, ऐसे क्वेश्चंस इसलिए पूछे जाते हैं ताकि आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी कैसी है इसको चेक किया जा सके। और दूसरा ये होता है कि आप लॉजिकल इन्फरेंस आपका कैसा है, कि आप कोई लॉजिक आपको दिया गया हुआ है और आप उस लॉजिक का यूज़ करते हुए किसी कंक्लूजन तक कैसे पहुंचते हैं, आपकी अप्रोच क्या है, इन सब एबिलिटीज़ को आपके चेक किया जाता है। और दूसरा होता है legal aptitude, इसमें भी स्पेशली आपकी लीगल रीजनिंग चेक की जाती है। इन क्वेश्चंस का मोटिव यही होता है कि ये आपके लीगल रीजनिंग को चेक करे rather than your legal knowledge. आपके लीगल नॉलेज को ये क्वेश्चंस नहीं चेक करते हैं। तो ये सब पॉइंट्स आप बिल्कुल याद रखेंगे, these points are very important. ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो कैसे टैकल करना है इनको, इसको भी हम देखेंगे अभी टू थ्री क्वेश्चंस को। अब देखिए यहाँ पे एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, आप एग्जाम्पल को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा, बिल्कुल यहाँ पे लाइन बाय लाइन मैं कवर करूँगा। If the principle states that murder is no wrong and the fact says that A has murdered B. अब यहाँ पे देखिए आप पॉइंट आउट करेंगे, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का प्रैक्टिस करिए, आपको धीरे धीरे चीज़ें जो है आसान लगने लगेंगी। A has murdered B, then as per the fact and the principle A has committed no wrong, ठीक है। डू नॉट, अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ है कि यहाँ पे प्रिंसिपल क्या कह रहा है कि द मर्डर इज नो रॉन्ग। यहाँ पे प्रिंसिपल ने कहा कि मर्डर इज नो रॉन्ग, ठीक है। And the fact says that A has murdered B, then as per the fact and principle A has committed no wrong. क्यों? देखिए क्योंकि यहाँ पे प्रिंसिपल कह रहा है कि जो मर्डर है वो कोई गलत कार्य नहीं है, it is not a wrong. अब देखिए यहाँ पे फैक्ट में ये कह रहा है कि ए हैज़ मर्डर्ड बी, तो जो फैक्ट्स हैं और प्रिंसिपल्स हैं उसके अकॉर्डिंग क्या हुआ, A has committed no wrong, A ने कोई गलती नहीं की हुई है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आप रियलिटी में नहीं जाएंगे कि मर्डर जो है गलत काम है, एक ऑफेंस है, आप ऐसा कुछ भी नहीं सोचेंगे। जो प्रिंसिपल एंड फैक्ट में दिया हुआ है आप उसी पे स्टिक करेंगे। मेरे कहने का सेंस यही है। अब देखिए अगला पॉइंट क्या है, do not go by the assumption that murder is prohibited, वही बात जो मैंने आपको बताई। And hence answer should affirm the guilt of A. जो आंसर होना चाहिए वो जो गिल्ट ऑफ ए है उसको सपोर्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप एज्यूम कर लेंगे कि murder is prohibited and A has committed an offence, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जो आपको प्रिंसिपल एंड फैक्ट्स दिया हुआ है उसी के अकॉर्डिंग आपको चीज़ें करनी है, आपको अपने जो कंक्लूजन है उसी के अकॉर्डिंग बनाने हैं कि हम हमारा क्या कंक्लूजन होना चाहिए। अब देखिए एक चीज़ और है, मैंने यहाँ पे नोट में मेंशन किया हुआ है, the questions have to be answered strictly according to the principle provided. जो आपको प्रिंसिपल दिए हुए हैं उसी के अकॉर्डिंग आप अपने फैक्ट्स को देख करके और अपने क्वेश्चन को आंसर करेंगे। आप अपनी तरफ से कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। मैं आपको रिपीटेडली इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि चीज़ें होती हैं ऐसी कि हमको फैक्ट्स को देखते हैं तो हम अपनी तरफ से कुछ चीज़ें ऐड कर देते हैं प्रिंसिपल में। ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। जो प्रिंसिपल अगर गलत ही दिया हुआ है, थोड़ा सा एब्सर्ड लग रहा है आपको, रॉन्ग लग रहा है, आप उसी के अकॉर्डिंग अपने आंसर को यानी कंक्लूजन को बनाएंगे, आप उसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। मुझे उम्मीद है, I hope चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब देखिए आगे कुछ क्वेश्चंस के थ्रू हम इनको समझते हैं कि कैसे इन क्वेश्चंस को टैकल करना है, कैसे अटेम्प्ट करना है। देखिए यहाँ पे आपको प्रिंसिपल दिया हुआ है, no person shall be prosecuted for the same offence twice. देखिए आप यहाँ पे इसको मार्क कर लेंगे, shall be prosecuted for the same offence twice. अब देखिए सेम ऑफेंस ट्वाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप ऐसे क्वेश्चंस में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट करते हुए सॉल्व करेंगे तो आपको चीज़ें बहुत ही आसान लगेंगी। देखिए अब फैक्ट्स पे आते हैं। फैक्ट्स क्या है, Rajiv was driving his BMW when he drove the car on the pathway and crushed three people to death. Due to lack of evidence he is acquitted. देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है, he is acquitted. Now the prosecution finds eye witness and evidence against him, they want to prosecute him again. ठीक है, यहाँ पे आपको फैक्ट में क्या दे रहा है कि they want to prosecute him again. अब देखिए प्रिंसिपल में क्या है, no person shall be prosecuted for the same offence. ठीक है, सेम ऑफेंस ट्वाइस। अब देखिए यहाँ पे आपने फैक्ट्स को भी देख लिया, प्रिंसिपल को भी देख लिया। अब हम अपने ऑप्शंस पे आते हैं कि हमारे क्या करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए। ऑप्शन ये कहता है Rajiv can not be prosecuted again. Second option है B, he can be prosecuted since there is fresh evidence against him. C option है he can not be prosecuted as his father was the chief of army. ऐसा कुछ यहाँ पे आपको फैक्ट्स और प्रिंसिपल में दिया हुआ नहीं है। He can be prosecuted again as he was not punished at all. देखिए ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अब देखिए ये बी ऑप्शन जो है he can be prosecuted since there is a fresh evidence against him, तो देखिए एक बार उसको प्रोसिक्यूशन उसके लिए किया जा चुका है, उसको एक बार प्रोसिक्यूट किया जा चुका है। अब देखिए सेकंड टाइम नहीं किया जा सकता। प्रिंसिपल हमारा ये कह रहा है no person shall be prosecuted for the same offence twice. तो what should be the correct answer according to the fact and the principle? A should be the correct answer. Rajiv can not be prosecuted again. ठीक है, अब वो देखिए क्योंकि एक बार उसको प्रोसिक्यूट किया जा चुका है।
तो आई थिंक आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। सेम ऑफेंस है और उसके लिए यहाँ पे सेकेंड टाइम उसको प्रोसिक्यूट करने की बात करी जा रही है, तो ऐसा नहीं हो सकता। आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। आप ऐसे ही जब क्वेश्चंस को मोर एंड मोर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे तो आपको चीज़ें और क्लियर होंगी। अब आइए अपने दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन में क्या है, प्रिंसिपल दिया हुआ है, nothing is an offence which is done in the exercise of right of private defence. अब देखिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस, इसको आप दिमाग में बिठाए रहेंगे तब आपको फैक्ट समझने में आसानी होगी, होगी और आंसर करने में बहुत ही आपको आसानी होगा। देखिए Rohit under the influence of madness attempts to kill Piyush, ठीक है, रोहित की बात करी जा रही है। Rohit under the influence of madness attempts to kill Piyush, Piyush to save his life kills Rohit. अब देखिए क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, ठीक है। Rohit under the influence of madness attempts to kill Piyush, Piyush to save his life kills Rohit. अब देखिए यहाँ पे क्या है, अब ऑप्शंस को देखते हैं। Piyush has committed an offence, पहला ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन है Rohit has has not committed an offence because he was mad. Third option है Piyush has not committed any offence. Last option है Rohit has committed the offence of attempt to murder. अब देखिए, अब प्रिंसिपल को एक बार और देखते हैं। Nothing is an offence which is done in the exercise of right of private defence. यहाँ पे प्राइवेट डिफेंस की बात आ रही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पीयूष ने क्या किया है, उसने जो प्राइवेट डिफेंस है उसके लिए रोहित को किल किया है। So according to the principle जो पीयूष है, पीयूष है, देखिए पीयूष हैज़, अब देखिए यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट चीज़ आ रही होगी, Piyush has not committed any offence, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, C would be the correct answer, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्रिंसिपल में दिया हुआ है nothing is an offence which is done in the exercise of the right of private defence. तो यहाँ पे पीयूष ने क्या किया है, Piyush to save his life kills Rohit. यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है, यानी कि वो अपने प्राइवेट डिफेंस के लिए रोहित को मारता है या किल करता है, ठीक है। तो according to the principle C should be the correct answer, Piyush has not committed any offence. I think आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। आगे जब आप और प्रैक्टिस करेंगे तो और चीज़ें आपको क्लियर होंगी। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे प्रिंसिपल में आपको दिख रहा होगा an agreement with a girl. अब देखिए यहाँ पे आप बिल्कुल इसको पॉइंट आउट करेंगे, an agreement with a girl below the age of 18 years, ठीक है, यहाँ पे एज भी दिया हुआ है 18 years is not enforceable, enforceable by law, ठीक है, यानी कि कोई भी एग्रीमेंट एक गर्ल के साथ होता है जो कि 18 वर्ष से कम उम्र की है, वो लॉ के थ्रू के द्वारा इन्फोर्सेबल नहीं है। अब देखिए फैक्ट क्या कहता है, fact is saying that a man entered into an agreement with a boy of 17 years of age. यहाँ पे इंपॉर्टेंट दो चीज़ें हैं, a man entered into an agreement with a boy, ठीक है, प्रिंसिपल में बात की गई है गर्ल की और फैक्ट में बात की गई है बॉय की, ऑफ 17 ईयर्स ऑफ एज, ठीक है। अब देखिए पहला ऑप्शन हमारा कहता है the agreement is enforceable by law, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है the agreement is not enforceable by law. Third option है the agreement is enforceable by The boy. अब तो यहाँ पे लास्ट ऑप्शन है no interference, no inference can be drawn, ठीक है। अब देखिए इन चारों ऑप्शंस को आपने देख लिया होगा। अब यहाँ पे आपको कंक्लूजन तक जाना है। एक बार और प्रिंसिपल को पढ़ते हैं। An agreement with a girl below the age of 18 years is not enforceable by law, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, फैक्ट को देखिए, a man entered into an agreement with a boy of eighteen, of 17 years age, ठीक है। अब ऑप्शंस आप देख चुके हैं। अब ऑप्शंस के अकॉर्डिंग क्या करेक्ट लग रहा होगा, no inference can be drawn, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए। क्यों? देखिए बिकॉज यहाँ पे गर्ल की बात की गई है प्रिंसिपल में और फैक्ट में बात की गई है बॉय की। मे बी ऐसा, इनफैक्ट ये है कि लॉ के लिए तो, अ, गर्ल और बॉय वो तो सेम है, बट ये रियलिटी में है। यहाँ पे हमको अपने प्रिंसिपल एंड फैक्ट के अकॉर्डिंग ही आंसर करना है। तो यहाँ पे हम सीधे-सीधे कहेंगे कि no inference can be drawn, क्योंकि कुछ भी क्लियर नहीं हो रहा है। प्रिंसिपल में बात करी गई है गर्ल की और यहाँ पे फैक्ट में बात करी गई है बॉय की, ठीक है। तो आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। And if you like this video then, uh, please like and share and subscribe our channel. और आप ऐसे ही वीडियो और चाहना, पाना चाहते हैं तो चैनल में जाके कमेंट करिए। We will provide all, uh, this, uh, legal, uh, videos to you all. And I hope आप सब अच्छे होंगे। और मैं लास्ट में कहूँगा stay blessed and be, uh, stay blessed, be focused and prepare smartly. So at the last, thank you you all.